तो गाइस आप अगर गेमिंग के लिए कौन सा आईपैड सही है ये पूछते हो तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल है, क्योंकि जितना भी आईपैड अभी के टाइम में अवेलेबल है सब में गेमिंग अच्छा ही होता है। डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके का डिवाइस चाहिए। लेकिन आप अगर पूछते हो कि स्टूडेंट के लिए कौन सा आईपैड सही है, तो आप जैसे स्टूडेंट मेंशन करते हो तो बहुत सारे चीज़ों का लिमिटेशन आ जाता है। जैसे कि उस डिवाइस का जो बजट है वो कम होना चाहिए, क्योंकि कोई सा भी पेरेंट्स अपने स्टूडेंट पर्पस के लिए ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि ऑब्वियसली वो जो डिवाइस है उसका मेन काम है स्टडी पर्पस के लिए, राइट। तो उसमें बस कॉल वगैरह अटेंड करना, नोट वगैरह लिखना और मैक्सिमम उसमें ड्राइंग करना, ये सभी अलाउड रहता है कोई से भी स्टूडेंट को। और हो सकता है कि उसको कभी कभार मन करे तो गेम भी खेल लिया, तो गेमिंग एक सेकेंडरी पर्पस हो जाता है। तो स्टूडेंट के लिए एक बजट फ्रेंडली एक आईपैड अगर होता है तो सही हो जाता है। और वो जो आईपैड है कम से कम फोर टू फाइव ईयर्स तक चलना चाहिए, क्योंकि हर दो तीन साल बाद जैसे हम लोग स्मार्टफोन चेंज करते हैं वैसे आईपैड को चेंज नहीं करते हैं। और ऑब्वियसली एक सेकेंडरी डिवाइस है आईपैड, तो चेंज करने का ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि उसका जो यूज़ है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है। एवरी टाइम स्मार्टफोन की तरह यूज़ तो नहीं करते, तो कम यूज़ होगा लेकिन लॉन्ग टर्म तक चलेगा। और mainly study purpose like Zoom call वगैरह अटेंड करना, that's it. यही काम होता है एक स्टूडेंट आईपैड का। और इसके लिए सबसे बेस्ट आईपैड अगर आप पूछते हो तो वह है iPad 9 जनरेशन, जो आईपैड का बेस वाला वेरिएंट होता है। आप अगर बाद में देख रहे हो शायद iPad 9 जनरेशन का कोई अगर दूसरा वेरिएंट आता है तो वो हो जाएगा उस वक्त, क्योंकि जो आईपैड का बेस मॉडल होता है वो सबसे बजट कैटेगरी में आता है, लेकिन उसके अंदर जो फीचर्स है वो नेक्स्ट लेवल है अभी के टाइम में। क्योंकि पहले आईपैड 8 जनरेशन में हम लोगों को थर्टी टू जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता था, जिसके वजह से बहुत ही ज़्यादा लिमिटेशन देखने को मिलता था। लेकिन iPad 9 जनरेशन में जो बेस वाला वेरिएंट था उसका स्टोरेज थर्टी टू जी बी से सिक्सटी फोर जी बी तक कर दिया गया है। और जो पहले प्राइस था iPad 8 generation thirty two G B का वो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास था, लेकिन जब iPad 9 जनरेशन आया तो वन थाउजेंड ओनली एक्स्ट्रा बढ़ा उसका प्राइस, लेकिन जो फ़ायदा था वो सेम हम लोगों को सिक्सटी फोर जी बी के साथ देखने को मिल रहा था। तो एक स्टोरेज का अपग्रेड देखने को मिला आईपैड का बेस वाला वेरिएंट में, और एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्टोरेज बच जाता है और आप उसको यूज़ कर सकते हो स्टडी मटेरियल वगैरह सेव करने के लिए। लेकिन ये तो हो गया स्टोरेज का बात। कोई सा भी स्टूडेंट को अगर कभी गेम खेलने का मन करे तो उसके अंदर परफॉर्मेंस कैसा आएगा, क्योंकि उस डिवाइस के अंदर ए थर्टीन चिपसेट देखने को मिलता है।
तो आप अगर ओनली गेमिंग के लिए iPad 9 जनरेशन को परचेस करते हो तो भी ये आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा, क्योंकि इसके अंदर जो A13 chip है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है कोई सा भी स्नैपड्रैगन का चिपसेट के मुकाबले। तो A13 chip iPhone 11 में भी यूज़ हुआ था और नो डाउट ये चिपसेट बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है डे टू डे लाइफ में कोई सा भी एप्लीकेशन या फिर हेवी गेम को हैंडल करने के लिए। और इसके अंदर कुछ एक ऐसा फीचर्स है जो एक स्टूडेंट को भी चाहिए होता है ऑनलाइन क्लासेस वगैरह में, और एक गेमर को भी चाहिए होता है जब वो गेम खेलता है, कि इसके अंदर एक 3.5 का जैक हम लोगों को देखने को मिलता है, जो अभी के टाइम में आप लोग कोई सा भी आईपैड या फिर आईफोन में देखोगे तो ये चीज़ मिसिंग है। और 3.5 का जैक का फ़ायदा बहुत सारा है, आप लोग सेम टाइम पर चार्ज करते करते गेम भी खेल सकते हो, और कभी बैटरी नहीं रहा तो चार्ज करते करते ऑनलाइन क्लासेस वगैरह अटेंड भी कर सकते हो। और मेरा iPad Mini 6 पर इस चीज़ को मैं मिस भी करता हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली 3.5 का जैक होना एक हेल्पफुल फीचर है। और अगर इतना यूज़ करोगे इस डिवाइस को तो ऑब्वियसली इसका बैटरी में भी तो कुछ इफेक्ट पड़ेगा। और इस डिवाइस का जो बैटरी है वो एप्पल दावा करता है कि हर आईपैड की तरह इसमें भी 10 आवर्स का बैटरी लाइफ ही हम लोगों को देखने को मिलता है। लेकिन इतना सब कुछ फीचर्स होने के बाद सच्ची में इसका प्राइस 30,000 से ज़्यादा ही ये डिज़र्व करता है। लेकिन इतना कम प्राइस में इतना सब कुछ फीचर्स हम लोगों को मिलता है, not only for student, ये एक गेमर के लिए भी एक बहुत ही अच्छा डिवाइस हो जाता है। इसके अंदर जो जो सभी फीचर्स हैं, और इसके अंदर एक और एक्स्ट्रा फीचर है जो है सेंटर स्टेज। आप अगर एक स्टूडेंट हो और ऑनलाइन क्लास अटेंड करते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा वाला फीचर है, क्योंकि जो कैमरा का एंगल है आप अगर मूव वगैरह करते हो तो आपके हिसाब से ये कैमरा का एंगल एडजस्ट होते रहेगा, आप कभी कैमरा के बाहर ही नहीं जाओगे। और अगर इस वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों को कुछ भी वैल्यू प्रोवाइड किया हूँ तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो। और मैं ये चीज़ वीडियो का लास्ट में इसीलिए बोलता हूँ ताकि आप लोग पूरा वीडियो देखो, एंजॉय करो। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो ही आप सब्सक्राइब करना जेन्युइन तरीके से। और जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको आप लोग सीधा नॉक फिनिश करके डब्बा डाल दो। तो इस वीडियो को आप लोग अभी तक देख रहे हो तो लेफ्ट और राइट साइड वाला वीडियो को क्लिक करके आप लोग मेरे और भी वीडियोस देख सकते हो। तो that's it for the video guys, मिलते हैं कल वाला वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।